Out that uh, license and I
Hello students, it's your English worksheet. बेटा ये आपकी इंग्लिश वर्कशीट है, वर्कशीट नंबर 49, जो आपको थर्ड नवंबर 2020 को करनी है।
that point that
सभी बच्चे अपना स्टूडेंट नेम, अपना नाम लिखेंगे बेटा, अपना क्लास टीचर का नाम लिखेंगे, रोल नंबर और स्टूडेंट आईडी भी लिखिए। जब आप अपना काम सेंड करते हैं बेटा तो रोल नंबर स्टूडेंट आईडी होने से टीचर के लिए ईजी हो जाता है पहचानना कि ये किस बच्चे का काम है। अब देखिए, this is the season of festivals all over the all over India, all over the India. इस समय हमारे जो ये सीज़न है, ये फेस्टिवल सीज़न है। Let us read about the Diskit Gustor festival of Ladakh. तो यहाँ पर क्या है, आज हम पढ़ने वाले हैं, बहुत इंटरेस्टिंग है आपकी जो आज की वर्कशीट है और कुछ हम ऐसा नया जानने वाले हैं। देखिए आप पिक्चर में भी देखेंगे तो कैसे फॉरेनर्स और सब किस तरह से कितना कलरफुल है, और अभी आप देखेंगे किस तरह मास्क के थ्रू उसको सेलिब्रेट किया जाता है। तो ये जो फेस्टिवल है, ये इसका नाम है दिस्कित गस्टर फेस्टिवल और ये कहाँ का है, ये लद्दाख से है। That takes place in the month of October, जो अक्टूबर महीने में होता है। इस बार ये हो चुका है, अभी हम जो पढ़ रहे हैं तो फोर्टीन एंड फिफ्टींथ अक्टूबर को ये सेलिब्रेट हुआ। As you read about it you will find some blanks in the note. अब यहाँ पर देखिए, ये पिक्चर देखिए, यहाँ पर क्या है, अलग-अलग जो उनके देवी देवता हैं उनसे रिलेटेड यहाँ पर मास्क बनाए जाते हैं। कुछ इविल्स हैं, कुछ गुड, यहाँ पर कुछ अच्छाई और कुछ बुराई, जैसे राक्षस, ये देखिए कुछ ऐसा है क्रिएचर बनाया गया है जिससे कुछ राक्षस वाली अपीयरिंग। तो यहाँ पर गुड ओवर द इविल, यहाँ पे कैसे एक अच्छाई की बुराई पर जीत, इसके, इससे रिलेटेड है हमारा जो फेस्टिवल है। और जो आप, हमने भी अभी पहले आपको बेटा, हाँ, यहाँ पर दिल्ली में, नॉर्थ दिल्ली, नॉर्थ इंडिया में हमने अभी एक फेस्टिवल अभी पहले सेलिब्रेट किया है जिसमें हम अच्छाई की बुराई पर जीत को ही सेलिब्रेट करते हैं। तो आप याद करिए, अभी आप, मैं आपसे फिर दोबारा इस चीज़ के बारे में पूछूँगी। आप देखिए कौन से फेस्टिवल है जिसको ये रिजेंबल करता है, जिससे ये कोरिलेट करता है हमारे फेस्टिवल जो हम भी सेलिब्रेट करते हैं। आप देखिए, choose the correct, correct options to fill in the blanks to complete the note about the Diskit Gustor festival of Ladakh. तो यहाँ पर देखिए, ये दिस्कित गस्टर फेस्टिवल ऑफ लद्दाख के बारे में हमें ये पैसेज दिया गया है जिसमें हमें, आपको पता है एमसीक्यूज फॉर्म में आएगी, आपकी ग्रामर जो है एमसीक्यूज में होगी, तो उसी की प्रैक्टिस के लिए आपको एक पैसेज दे दिया गया है और उसमें कौन सा वर्ड है जो सूट करता है। चार ऑप्शन में से बेस्ट ऑप्शन जो है वो आपको यहाँ पे डालनी है। तो इस यहाँ देखिए, फर्स्ट हमारा है, फर्स्ट जो सेंटेंस है, Diskit Gustor in Leh Ladakh dash to mark victory of the good over the evil is celebrated. उसे सेलिब्रेट किया जाता है टू मार्क क्या, अच्छाई की बुराई पर जीत। द फिस्ता, फिस्ता क्या है, festival is celebrated for two days. जैसा कि अभी बताया कि ये दो दिन के लिए मनाया जाता है, चौदह और पंद्रह अक्टूबर को जो भी हमने मनाया, ये वहाँ पर मनाया गया है। और भारत क्योंकि बेटा यूनिटी इन डाइवर्सिटी, विभिन्नताओं में एकता का प्रतीक है। यहाँ पर अलग-अलग फेस्टिवल्स हैं, अलग-अलग, अ, भाषा है, अलग-अलग संस्कृति है, लेकिन हम सब एक, एक साथ सभी फेस्टिवल्स को सेलिब्रेट करते हैं, Enjoy करते हैं और रिस्पेक्ट करते हैं। The major highlight of the Diskit Gustor festival of Ladakh is that, जो मेजर हाईलाइट है, जो मेजर है वो क्या है, उसमें क्या देख चीज़ है, वो है it that it, अब यहाँ पर क्या है, it dash the victory of good over the evil. ये मार्क करता है विक्ट्री मार्क्स, ये क्या करता है, मार्क्स विक्ट्री ऑफ, फिर दोबारा देखिए आपको किस पे एम्फेसाइज किया गया है, victory of good over the evil. Next आपका देखिए burning of the effigy, effigy होते हैं बेटा पुतले, burning of the effigy of the evils and their symbolic assassination, उन्हें उनका वध करना, सिंबॉलिक एसोसिएशन पॉलिटिकल रीजन से उनका वध करना एसोसिएशन होता है। तो यहाँ पर क्या है, यहाँ पर भी उनका वध करना दिखाया जाता है। Conclude the festival. The lamas, lamas क्या है, बौद्धिक गुरु है, परफॉर्म चैम डांस, वहाँ का जो डांस है वहाँ के रीजनल डांस है, perform by wearing sacred mask, उन वो क्या पवित्र जो उनके डाइटीज हैं, उनके जो गुरु हैं, उनके जो भगवान हैं, गॉड गॉडेस हैं, उनके, उनके रिजेम्बलेंस के मास्क बनाए जाते हैं और वो मुखौटे पहनकर ये डांस किया जाता है, अकम्पनीड बाय म्यूजिक, म्यूजिक के साथ। तो various musical instruments, musical instrument like cymbal, cymbals, drums और लॉन्ग हॉर्न्स, ये अलग-अलग म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट्स हैं जिनका यूज़ कर कर क्या किया जाता है, इनका यूज़ किया जाता है। और ये अब यहाँ पर देखिए dash soul soothing rhythm which takes you to a different world together. तो यहाँ पर आपका आंसर है बेटा, ये प्ले किए जाते हैं, यहाँ आंसर आएगा प्ले। तो यहाँ पर आप देखिए यहाँ पे आ जाएगा प्ले सोल सूदिंग, हमारे जो अंतरात्मा है उसको बहुत अच्छा इफेक्ट देने के लिए सोल सूदिंग, अंदर तक उसका जो है इफेक्ट पता चलता है। रिदम होती हैं which takes you to a different world together. हम सब एक डिफरेंट वर्ल्ड में, एक डिफरेंट जर्नी पर एक साथ उसको एंजॉय करते हुए पहुँचते हैं। यहाँ आएगा प्ले, यहाँ पर है मार्क मार्क्स आएगा, इट मार्क्स, और ये है इज़ सेलिब्रेटेड। तो बेटा मैंने अभी आपसे एक पूछा था कि हम लोग जो फेस्टिवल हमने भी अभी थोड़े दिन पहले अभी सेलिब्रेट किया है वो कौन सा फेस्टिवल है, तो ये कौन से फेस्टिवल से रिजेंबल करता है? बिल्कुल सही, ये हमारे दशहरा फेस्टिवल जिसमें रावण के पुतलों को जलाया जाता है, एफिजीज तब भी हम बर्न करते हैं। तो वो जो वहाँ पर भी क्या है, वहाँ राम भगवान का दिखाया गया है कि किस तरह से उन्होंने रावण का नाश किया है और victory of good over evil, तो इसलिए ये रिजेम्बलेंस है दशहरा से। Diskit Gustor of Ladakh, Diskit Gustor of Ladakh resembles Dussehra festival in our area. So I hope you enjoyed and you got the new information about, मतलब आपको एक नए ऐसा त्यौहार के बारे में पता चला, इस तरह से एक रीजन के बारे में पता चला। तो अब देखते हैं बेटा, ये तो था आपका एमसीक्यू बेस्ड ग्रामर प्रैक्टिस के लिए, और अब है कोविड अप्रोप्रिएट बिहेवियर, जिसमें आपको हमेशा ध्यान रखना है, अवेयरनेस यही क्रिएट करने के लिए दिया जा रहा है मैसेज कि आपको अपने हैंड्स रेगुलरली वॉश करने हैं सोप और वाटर से, साथ साथ मास्क का इस्तेमाल करना है, physical distance of 6 feet और 2 यार्ड्स को भी मेंटेन करना है। Take care, keep stay, keep yourself healthy, take balance diet and enjoy learning. Thank you and stay blessed, be connected by subscribing the channel. Thank you.